नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ क्योंकि आज मेरी आवाज़ कुछ बराबर नहीं है, क्योंकि तीन चार दिन हुए मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, तो इसीलिए मेरी आवाज़ आज बराबर नहीं आ रही है, तभी मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको Fruit custard ए बना के दिखाने वाली हूँ, मगर उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो Fruit custard बनाने के लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है और उसमें मैंने आधा लीटर दूध डाल दिया है। तो उसमें से मैंने custard powder का पेस्ट बनाने के लिए थोड़ा सा दूध रख दिया है। तो सबसे पहले अभी हम custard powder का पेस्ट बनाने वाले हैं, तो उसके लिए मैंने एक बाउल लिया है। तो अभी मैं इसमें चार चम्मच custard powder डालने वाली हूँ। तो अगर आप custard powder घर पे बनाना चाहते हो तो मैंने उस पर एक वीडियो बनाया है, तो ऊपर आई बटन में आपको वो वीडियो मिल जाएगा, तो आप वो वीडियो देख के घर पे custard powder बना सकते हो। तो मैंने बाउल में चार चम्मच custard powder ली है। तो अभी मैं इसमें आधा कप दूध डाल के इसका पेस्ट बनाने वाली हूँ। तो आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसका पेस्ट बनाना है और आपको इसमें एक भी गांठ नहीं रहने देनी है। तो आपको इसका एकदम पतला सा पेस्ट बनाना है। तो अभी ये custard powder का पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। फिर उसके बाद आपको इस दूध में स्वाद अनुसार चीनी डालनी है। तो मैंने यहाँ 1 कप चीनी ली है, तो ये लगभग 200 ग्राम चीनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें हमने जो custard powder का पेस्ट बनाया है वो सारा इसमें डाल देना है और ये दूध अच्छी तरह से गाढ़ा होने तक हमें इस दूध को पकाना है। तो आप बच्चों को ऐसे ही Fruit देने के बजाय अगर ये Fruit salad बना के दोगे तो वो खाने में ज़्यादा पसंद करेंगे और ये Fruit salad टेस्ट में भी बहुत अच्छा बनता है। तो ये देखिए दूध उबलना शुरू हो गया है। तो आपको ऐसे अच्छी तरह से इसे गाढ़ा होने तक पकाना है और ये दूध देखिए कितना कम हो चुका है। तो ये अभी दूध बनके तैयार हो चुका है और ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। तो अभी मैं गैस को बंद कर देती हूँ। तो अभी हमें इसे ठंडा कर लेना है। तो ये मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है और ये ठंडा हो चुका है। तो अभी मैं इसमें सारे फ्रूट्स ऐड करती हूँ। तो मैंने यहाँ 1 कप बारीक कट किए हुए seb लिए हैं। तो मैंने इन्हें एकदम बारीक साइज़ में कट किया है, तो मैं इसमें अभी डाल देती हूँ। फिर मैंने यहाँ 1 कप बारीक कट किए हुए amrud लिए हैं, तो मैं इन्हें भी इसे मैं डाल देती हूँ।
फिर मैंने यहाँ 1 कप बारीक कट किया हुआ केला लिया है। फिर मैंने यहाँ 1 कप अनार के दाने लिए हैं, तो मैं इन्हें भी इसमें डाल देती हूँ। तो आप चाहो तो इसमें और भी फ्रूट्स ऐड कर सकते हो, जैसे जामुन हो या आम हो, आप जो चाहे इसमें फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। तो उसके बाद हमें इन सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी हमारा Fruit salad यहाँ बनके तैयार हो चुका है। तो आप इसे फ्रिज में रख के ठंडा करके सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तो thanks friends watching my video.